Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे उड़ीसा के जगन्नाथ टेम्पल में जो रत्न भंडार है उसको लेके। प्रेजेंटली हम लोग देखें कि लास्ट जब लोकसभा इलेक्शन होने वाले थे उससे राउंड अबाउट दो तीन महीने पहले से ही ये रत्न भंडार को लेकर बहुत सारा क्वेश्चन अराइज हो रहा था और अभी हम लोग को सुनने को मिला जब रथ यात्रा हो रहा था उस टाइम में कि भाई पुरी का जो ये टेम्पल के नीचे ये जो स्टोरेज है इसको खोला गया है ऑन बिहाफ ऑफ जो गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ है उन लोगों के सामने। तो एक एक करके आते हैं एग्जैक्टली इसमें क्या हुआ था, क्यों हुआ था या फिर इतना सालों बाद ये क्यों किया गया है, सारा इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है। साथ ही साथ मैं बोलना चाहूँगा अगर आपको इस बारे में और भी कुछ जानना है या फिर आपको लगता है कि इस वीडियो में आपको कोई इन्फॉर्मेशन और भी आपको इस, उस बारे में गहरा जानना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसमें आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो फर्स्ट थिंग जो है कि इस बार जो लोकसभा इलेक्शन हुआ उसमें उड़ीसा का जो गवर्नमेंट हुआ इसमें चेंजेस आया। इनिशियली यहाँ उड़ीसा में नवीन पटनायक का गवर्नमेंट हुआ करता था और अभी यहाँ बीजेपी आ गया है। तो यही जो इलेक्शन होने वाला था इससे बहुत पहले से ही बात उठ रहा था कि भाई उड़ीसा का जो सेक्रेड पुरी टेम्पल है, ये पुरी टेम्पल का जो रत्न भंडार है इसको लास्ट 46 Years से खोला नहीं गया। तो अगर ये भंडार को खोला नहीं जाता है तो भगवान का जो ऑर्नामेंट्स है या फिर जो भी सामान है वहाँ वो सब ठीक है या नहीं है इस बारे में एक बार जांच होना चाहिए, क्योंकि इससे जो काउंटिंग है वो ठीक रहता है। तो इसको लेके बहुत सारा इश्यूज हो रहा था और एक टाइम में ये जाके उड़ीसा कोर्ट में हिट किया। ऑन द अदर साइड जब उड़ीसा टेम्पल के बारे में कोर्ट ने एक बार राय दिया था कि भाई जो टेम्पल है उसका जो मेंटेनेंस है वो होना चाहिए, ताकि हर टाइम में बहुत जगह होता है कि भाई कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता रहता है और ये जो मेंटेनेंस है इसके लिए एक कमेटी बनाया गया था और वही कमेटी जाके उड़ीसा का जो मंदिर है पुरी में लॉर्ड जगन्नाथ का, उस टेम्पल को अच्छी तरह रहे इसका जो निरीक्षण है वो कर रहे थे। तो ये प्रोसेस जब चल रहा था उस टाइम में पता चला कि पुरी के जो मंदिर है उसमें जो रत्न भंडार है जहाँ भगवान का जो ऑर्नामेंट्स है या फिर जो गोल्ड है, सिल्वर है, डायमंड है, जो भी है सारा सामान जो रहता है वहाँ का जो कीज है वो मिसिंग है। और ये कीज किसके पास है या फिर ये कीज कैसे मिसिंग है इसका रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन एग्जैक्ट नहीं है। तो ये बात जब आगे बढ़ा तो ऑपोजिशन में उस टाइम में बीजेपी था और ऑपोजिशन की तरफ से क्लेम किया गया कि आओ भाई ये जो इन्फॉर्मेशन है ये पब्लिक को देना चाहिए, क्योंकि पब्लिक का जो सेंटिमेंट है या पब्लिक का जो इमोशंस है वो लॉर्ड जगन्नाथ के साथ जुड़ा है और भगवान का जो सामान है वो सही है या नहीं ये पब्लिक को भी पता चलना चाहिए। गवर्नमेंट के तरफ से एक कमेटी बनाया गया। इस कमेटी में 11 मेंबर्स थे जिसमें हाई कोर्ट के जज थे, साथ ही साथ जो चीफ एडमिनिस्ट्रेटर थे जगन्नाथपुरी टेम्पल का वो भी थे।
तो ये कमेटी आगे जाके ये जो रत्न भंडार है ये खोलने का प्लान या प्रोग्राम जो है वो सब कुछ बनाया। ये इशू को बीजेपी अच्छी तरह से अपना जो इलेक्शन कैंपेन में स्प्रेड किया, जिसके वजह से बीजेपी जो है उड़ीसा में इलेक्शन जीत गया। अब इलेक्शन जीतने के बाद एक ये जो कमेटी है, ये कमेटी ने डिसाइड किया कि हम लोग जाएंगे, हम लोग उड़ीसा का जो टेम्पल है उस टेम्पल का जो रत्न भंडार है उसको हम लोग खोलेंगे। मगर इस बीच में एक इंसिडेंट हुआ जब गवर्नमेंट के तरफ से ये जो केस था इसमें इंक्वायरी बैठाया गया। उसके एक ही दिन बाद पुरी के जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे उसके पास एक लिफाफा आया, एक अननोन लिफाफा, जिसमें लिखा था कि भाई ये जो चाबी है वो चाबी आप यूज़ कीजिए, जो इनर रत्न भंडार है उसका डुप्लीकेट की है। तो ये जो इनर रत्न भंडार का डुप्लीकेट की पुरी के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास आया, वो अपने तरफ से ये हैंडओवर किया और आगे जाके ये टोटल कमेटी मिलके जो रत्न भंडार है उसको खोलने का डिसाइड किया। तो बाहर का जो रत्न भंडार था, मतलब जो आउटर रत्न भंडार था, उसको पहले खोला गया और वहाँ बहुत सारा रत्न जो था, मतलब जो गोल्ड थे, जो डायमंड्स थे, जो भी मतलब भगवान के जो ऑर्नामेंट्स थे, वो सारा सब ऑर्नामेंट्स जो है वहाँ मिला। तो उस टाइम में ये कमेटी ने क्या किया, ये कमेटी सारा जो रत्न भंडार का जो सामान था उसको एक स्ट्रॉन्ग रूम में शिफ्ट कर दिया और बाद में जब इनर रत्न भंडार खोलने का लिए जो चाबी आया था, जो डुप्लीकेट की आया था लिफाफा से, उसमें उसको यूज़ करने गया तो तीनों तालों में से कोई भी तालों में ये जो चीज़ है ये काम नहीं किया। तो इससे जो होता है कि इससे देखा गया कि एक मेजर इशू है कि ये ताला जो है ये खोल नहीं सकता और ये कीज़ जो है ये नकली है, ये कोई काम नहीं कर सकता, बेकार के कीज़ है। तो at that point of time high court के जज थे, पुरी के टेम्पल के जो चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स थे, उन लोगों का सामने ही वो जो ताला है इनर रत्न भंडार का वो तोड़ा गया। तो अब जो क्वेश्चन अराइज होता है कि भाई इनर रत्न भंडार में जो सामान है और लास्ट टाइम जब ये सामान का कैलकुलेट हुआ था तो ये सब कुछ सही है या नहीं। मगर मैं आपको बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन का आंसर इतना जल्दी हम लोग को नहीं मिलेगा क्योंकि इसके पीछे एक और रीज़न है। हम लोग अगर देखें कि लास्ट जब ये रत्न भंडार खोला गया था, मतलब 46 Years पहले, उस टाइम में ये टोटल जो मतलब ऑर्नामेंट्स, टोटल जो मतलब इन लोग मतलब जो भी सामान था उसका टोटल कैलकुलेशन करने में लगभग 70 डेज लग गया था। तो आप समझ ही सकते हैं कि ये इतना जो अमाउंट है, ये अमाउंट को एग्जैक्ट कैलकुलेट करने में इस बार भी काफ़ी टाइम लगने वाला है। और हो सकता है कि गवर्नमेंट अपने तरफ से ये जो कैलकुलेशन है ये ऑलरेडी कर रहा है और एक सर्टेन टाइम के बाद वो जो रिपोर्ट आता है वो पब्लिक करेगा। तो इसको लेके आपके मन में काफ़ी सारा क्वेश्चन अराइज हो सकता है कि भाई ये जो रत्न भंडार है ये कब खोला गया था, या फिर आज तक कितना बार खोला गया है, या फिर ये रत्न भंडार में मतलब ऐसा इसका चाबी कैसे खो सकता है। तो उसका भी थोड़ा सा सोल्यूशन ढूंढने का कोशिश करते हैं। तो फर्स्ट टाइम ये रत्न भंडार खोला गया था 1905 में, जब ब्रिटिश इंडिया पे रूल करते थे उस टाइम में। उसके बाद ये रत्न भंडार को खोला गया था 1926 में, उस टाइम भी ब्रिटिश थे। और उसके बाद इंडिया का इंडिपेंडेंस के बाद इस रत्न भंडार को 1978 में खोला गया था उड़ीसा के जो गवर्नर थे उनके सामने।
उस टाइम में उड़ीसा में भगवत दयाल शर्मा जो थे वो उड़ीसा के गवर्नर हुआ करते थे और उनके सामने ये रत्न भंडार जो है वो खोला गया था। और जैसे मैंने आपको कहा कि उस टाइम में जब डिसाइड किया गया कि जो भी रत्न भंडार है उसका एक कैलकुलेशन होना चाहिए, तो ये कैलकुलेशन करने में उस टाइम में 70 डेज लगा था। और हो सकता है कि इस बार भी ये टाइम जो है ये लग सकता है, एग्जैक्ट क्या टाइम लगेगा या फिर आगे जाके क्या होगा, इस रिलेटेड अगर कोई इन्फॉर्मेशन आता है तो मैं ज़रूर आपके सामने ये सारा इन्फॉर्मेशन लाऊंगा। प्रेजेंटली जो हाल है कि इनर रत्न भंडार जो है, इनर रत्न भंडार का जो सामान है वो अभी इनर रत्न भंडार में है और आउटर रत्न भंडार का जो सामान है उसको एक स्ट्रांग रूम में शिफ्ट कर दिया गया है। गवर्नमेंट के तरफ से अभी ये इन्फॉर्मेशन आया हुआ है। हो सकता है कि कुछ दिनों बाद थोड़ा सा जो अपडेट है वो पब्लिक किया जाए। अब कैसे क्या होता है ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको इसी चैनल में मिलने वाला है। और मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक में वीडियो देखना अच्छा लगता है तो आप मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P A U L को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि मेरे जैसा नया यूट्यूबर को ग्रो करने में आप हेल्प कर सकते हैं तो हम लोग को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और कोई भी इंटरेस्टिंग टॉपिक में वीडियो अगर आपको पसंद है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा वो अपने आप अब अपने बेस्ट फ्रेंड या फिर आपके जो भी मतलब <laughs> बॉयफ्रेंड या फिर गर्लफ्रेंड है उनके साथ शेयर कर सकते हैं, क्योंकि उससे क्या होगा, उससे आपका जो व्यू है, आप दुनिया जैसे देख रहे हैं वो थॉट जो है उसके पास एस्केलेट होगा। हो सकता है कि उसको भी वही सेम टॉपिक में इंटरेस्ट ग्रो हो और आप लोग एक साथ ये वीडियो आगे जाके एंजॉय कर सके। आज के लिए इतना ही। मैं अतनु, थैंक यू।